himachal pradesh के दो निर्दलीय विधायकों ने बीते दिन भाजपा का दामन थाम लिया है। वहीं भाजपा में शामिल होने पर कांग्रेस ने इन दोनों निर्दलीय विधायकों को अयोग्य घोषित करने और विधानसभा अध्यक्ष दल बदल कानून के तहत कार्यवाही करने की मांग की है। himachal pradesh कांग्रेस चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष व स्क्रीनिंग कमेटी के सदस्य सुखविंदर सिंह सुक्खू ने भाजपा में शामिल हुए निर्दलीय विधायकों होशियार सिंह व प्रकाश राणा को अयोग्य घोषित करने की मांग की है। दोनों विधानसभा क्षेत्र की जनता ने राणा व होशियार सिंह को भाजपा के खिलाफ जनादेश देकर विधानसभा भेजा था। दोनों निर्दलीय विधायक अब भाजपा में शामिल हो गए हैं, इसलिए उनकी विधानसभा सदस्यता रद्द की जानी चाहिए। उन पर दल बदल कानून लागू होता है। विधानसभा अध्यक्ष स्वतः संज्ञान लेते हुए इनके खिलाफ कार्यवाही करें। इन्हें अब विधानसभा सदस्य रहने का कोई अधिकार नहीं है। जनता ने इन्हें निर्दलीय चुनकर विधानसभा भेजा था। भाजपा में शामिल होने से पहले ये विधायक पद से इस्तीफा देते। सुक्खू ने कहा कि भाजपा का पत्ता विधानसभा चुनाव में पूरी तरह से साफ होने वाला है। दोनों विधायक डूबती नैया में सवार हुए हैं।
मांग कर रहा है, ये कानून बोलता है देश का। जिस देश के कानून की रक्षा के लिए भारतीय जनता पार्टी के नेता बोलते हैं, उस देश का ये कानून बोलता है। निर्दलीय विधायक किसी पार्टी के सिंबल पर चुनकर नहीं आए, वो आज़ाद उम्मीदवार के सिंबल पर चुनकर आए हैं। जब वो अपने सिंबल पर चुनकर जनता ने उनको भेजा विधानसभा में, उसके बाद उन्होंने उनका ये दायित्व बनता था कि पहले उस विधानसभा की सदस्यता से जिस सिंबल पर चुनकर आए थे वो इस्तीफा देते, उसके बाद वो चाहे भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करते या किसी और पार्टी को ज्वाइन करते। लेकिन कल की जिस प्रकार से प्रेस कॉन्फ्रेंस के में माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ वो बैठे नजर आए, तो इसका मतलब है कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर ली है। और जिन लोगों ने सदस्यता, जिन विधायकों ने सदस्यता ग्रहण करती है, उन्हें विधायक रहने का कोई अधिकार नहीं है। ये इस देश का कानून बोलता है।
वहीं उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा कांग्रेस में गुटबाजी की बात करती है, लेकिन अब भाजपा में ही गुटबाजी खुलकर सामने आ रही है। पूर्व सीएम प्रेम कुमार धूमल को भाजपा द्वारा दरकिनार किया जा रहा है। मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल प्रदेश में 10 साल तक मुख्यमंत्री रहे और अब उनके कार्यकाल के दौरान मंत्री रहे नेताओं को दरकिनार कर निर्दलियों की पार्टी में शामिल किया गया है। उन्होंने भाजपा को कांग्रेस पर टिप्पणी करने से पहले अपने वरिष्ठ नेताओं का सम्मान करने की नसीहत भी दी है।
बिल्कुल सही कहा। धूमल जी ने भारतीय जनता पार्टी को himachal pradesh में स्थापित किया। पहली बार वो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री रहे।
और निश्चित तौर पर वो दस साल प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। भारतीय जनता पार्टी की अंदरूनी लड़ाई के कारण उन्हें धीरे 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 किनारे किया जा रहा है। तो कांग्रेस पार्टी की ग्रुप पॉलिटिक्स की तो बात करते हैं, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी में पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल जी जो है, जो भारतीय जनता पार्टी को himachal pradesh में स्थापित किया जिन्होंने, उनको किनारे किया जा रहा है। तो कांग्रेस पर टिप्पणी करने से पहले आप उनके, अपने पूर्व मुख्यमंत्रियों का सम्मान करना भी सीखिए।
k Channel के लिए शिमला से पुष्पेंद्र कुमार की रिपोर्ट।